आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Identify a monocot plant. बोला गया है कि इन चारों में से monocot plants कौन सा है, तो चलिए देखते हैं। तो फर्स्ट है यहाँ पे सनफ्लावर। सनफ्लावर जो है ये डाइकॉट प्लांट में आते हैं और अगर हम लोग यहाँ पे डाइकॉट और मोनोकॉट को यहाँ पे ट्रांसफ़र या फिर, अ, डिस्टिंग्विश करते हैं तो मोस्टली क्या होता है कि डाइकॉट में पाया जाता है रेटिकुलेट वेनेशन। रेटिकुलेट का मतलब होता है जो नेटवर्क लाइक वेनेशन होते हैं। वहीं मोनोकॉट में पैरेलल वेनेशन जो है वो पाया जाता है ऑफ द, uh, लीव्स और इसी वजह से ये दोनों डिफरेंट है। नेक्स्ट जो होता है वो ये होता है कि डाइकॉट प्लांट में पाया जाता है दो कॉटिलीडन, लेकिन मोनोकॉट में क्या होता है कि सिंगल एक ही कॉटिलीडन जो है वो पाया जाता है। तो इसी हिसाब से सनफ्लावर जो है उसमें ये दोनों कैरेक्टर है, इसीलिए वो डाइकॉट है। फिर अगर देखा जाए तो बीन्स का बात किया जाए तो बीन्स में भी ये दोनों कैरेक्टर प्रेजेंट है, इसलिए बीन्स को भी डाइकॉट प्लांट हिसाब से कंसिडर किया जाता है। लेकिन वहीं पे अगर ऑनियन देखा जाए तो ऑनियन जो है वो मोनोकॉट हिसाब से कंसिडर होता है, क्योंकि यहाँ पे पैरेलल लीव्स या फिर पैरेलल वेनेशंस और एक कॉटिलीडन दिखाई देते हैं, तो इसलिए हमारा थर्ड ऑप्शन ऑनियन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। टर्मरिंड का बात करें तो ये भी डाइकॉट है और इसमें भी ये फॉलोइंग कैरेक्टर्स दिखाई देते हैं, तो इसलिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑनियन, जिसको हम टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।